अध्याय तीन देखो पिता ने हमसे कैसा प्रेम किया है कि हम परमेश्वर की संतान कहलाएं और हम हैं भी इस कारण संसार हमें नहीं जानता क्योंकि उसने उसे भी नहीं जाना हे प्रियो अभी हम परमेश्वर की संतान हैं और अब तक यह प्रगट नहीं हुआ कि हम क्या कुछ होंगे इतना जानते हैं कि जब वह प्रकट होगा तो हम भी उसके समान होंगे क्योंकि उसको वैसा ही देखेंगे जैसा वै है और जो कोई उस पर यह आशा रखता है वै अपने आप को वैसा ही पवित्र करता है जैसा वै पवित्र है जो कोई पाप करता है वै विवस्था का विरोध करता है और पाप तो विवस्था का विरोध है और तुम जानते हो कि वह इसलिए प्रगठ हुआ कि पापों को हर ले जाए और उसके सुभाव में पाप नहीं जो कोई उसमें बना रहता है वह पाप नहीं करता जो कोई पाप करता है उसने ना तो उसे देखा है और ना उसको चाना है हे बाल को किसी के भर्माने में ना आना जो धर्म के काम करता है, वही उसकी नाई धर्मी है, जो कोई पाप करता है, वहे शैतान की ओर से है, क्योंकि शैतान आरंबही से पाप करता आया है, परमेश्वर का पुत्र, इसलिए प्रगठ हुआ, कि शैतान के कामों को नाश करे, जो कोई परमेश्वर से जन्मा है, वहे पाप नहीं करता, क्योंकि उसका बीज उसमें बना रहता है, और वह पाप कर ही नहीं सकता, क्योंकि परमेश्वर से जन्मा है, इसी से परमेश्वर की संतान और शैतान की संतान जाने जाते हैं, जो कोई धर्म के काम नहीं करता, वह परमेश्वर से नहीं, और नै वह जो अप अपने भाई से प्रेम नहीं रखता, क्योंकि जो समाचार तुमने आरंबह से सुना, वह यह है कि हम एक दूसरे से प्रेम रखें, और कैन के समान न बने, जो उस दुष्ट से था, और जीस ने अपने भाई को घात किया, और उसे किस कारण घात किया, इस कारण कि उसके काम ब धर्म के थे, हे भाईो, यदि संसार तुम से बैर करता है, तो अचंभा ना करना, हम जानते हैं, कि हम मृत्यू के पार होकर जीवन में पहुचे हैं, क्योंकि हम भाईों से प्रेम रखते हैं, जो प्रेम नहीं रखता, वह मृत्यू की दसा में रहता है, जो कोई अपने भा इससे बैर रगता है वह हत्यारा है और तुम जानते हो कि किसी हत्यारे में अनंत जीवन नहीं रहता। हमने प्रेम इसी से जाना कि उसने हमारे लिए अपने प्राण दे दिए और हमें भी भाईयों के लिए प्राण देना चाहिए। पर जिस किसी के पास संसार की संपत्ती हो और वह अपने भाई को कंगाल देखकर उस पर तरस खाना ना चाहे तो उसमें परमेश्वर का प्रेम क्यों कर बना रह सकता है हे बालको हम बचन और जीब ही से नहीं पर काम और सत्य के द्वारा भी प्रेम करें इसी से हम जानेंगे के हम सत्य के हैं और जिस बात में हमारा मन हमें दोश देगा उसके विशय में हम उसके सामने अपने अपने मन को धानस दे सकेंगे क्योंकि परमेश्वर हमारे मन से बड़ा है और साब कुछ जानता है हे प्रियो यदि हमारा मन हमें दोश ना दे तो हमें परमेश्वर के सामने हिया होता है और जो कुछ हम मांगते हैं वो हमें उससे मिलता है क्योंकि हम उसकी आज्याओं को मानते हैं और जो उसे भाता है वही करते हैं और उसकी आज्या ये है के हम उसके पुत्र यिशु मसीह के नाम पर विश्वास करें और जैसा उसने हमें आज्या दी है उसी के अनुसार आपस में प्रेम रखें और जो उसकी आग्याओं को मानता है वो इसमें और यह उसमें बना रहता है हौर इसी से अर्थार्थ उस आत्मा से जो उसने हमें दिया है हम जानते हैं कि वह हम में बना रहता है झाल झाल